नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मित्रों, आज हम लोग चर्चा करेंगे कि अगर आपकी कोई बहुमूल्य वस्तु खो जाए, गुम हो जाए, तो आप कैसे पता लगाएं कि वो चीज आपको मिलेगी या नहीं मिलेगी। अगर आपकी कोई वस्तु गुम हो गई है अथवा चोरी हो गई है तो जिस दिन वो गायब हुई है या जिस दिन आपको ये जानकारी मिले, कई बार ऐसा होता है कि सामने सामने चोरी हो गई, आपको पता लग जाता है। कई बार ऐसा होता है कि हमने रख दिया कोई वस्तु कहीं पर और वो चोरी हो गई या घर में ही कहीं गुम गई है और वो मिल नहीं रही और हमको कुछ समय बाद जाकर के पता लगता है। तो दो तरीका है, जिस दिन कोई वस्तु आपके सामने खोए आप उस दिन का नक्षत्र देख सकते हैं, और दूसरा तरीका यह है कि जिस दिन आपको जानकारी मिले कोई वस्तु आप रख करके भूल गए थे, कहीं खो गई है, गुम गई है या आपके घर से चोरी हो गई, आपको नहीं मालूम, आपको आज पता लग रहा है कि हमारी ये चीज चोरी हो गई है, तो आज का नक्षत्र देख लीजिए, जिस दिन आपको ज्ञान हुआ कि मेरी ये वस्तु गुम गई है, उस दिन के नक्षत्र के आधार पर उसको आधार मान करके गुमी हुई वस्तु के संबंध में ये जानकारी की जा सकती है कि वो आपकी वस्तु आपको दोबारा प्राप्त होगी या नहीं होगी। ज्योतिष शास्त्र के मतानुसार 28 नक्षत्र होते हैं जिन्हें चार बराबर भागों में बांट दिया गया है। एक भाग में सात नक्षत्र आते हैं जिन्हें अंध, मंद, मध्य तथा सुलोचन नाम से पुकारा जाता है। इनके चार जो है कैटेगरीज बना दी गई है। इन नक्षत्रों के मतानुसार गुम हुई वस्तु अथवा चोरी हुई वस्तु का दिशा ज्ञान तथा फल ज्ञान के विषय में जानकारी प्राप्त की जा सकती है, जो बिल्कुल सटीक होती है। ये किस दिशा में मिलेगी और मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, ये प्राप्त किया जा सकता है इस जानकारी के आधार पर। तो अक्सर हम लोगों के सामने ऐसे केसेस आते हैं तो हम लोग इसी विधि से इसको जानते हैं। ऐसे तो जानकारी करने की विधि और भी है, तो ये पता लगाया जा सकता है कि ये किस तरीके से प्राप्त होगी या नहीं होगी या किस दिशा की तरफ गई है। तो व्यक्ति अपने घर में ही अगर खोजता है तो उसी दिशा में प्रयास करे तो उसमें सफलता मिलती है। नक्षत्र लोचन ज्ञान के विषय में आप कैसे जानें? अंधलोचन में आने वाले नक्षत्र हैं रेवती, रोहिणी, पुष्य, उत्तरा फाल्गुनी, विशाखा, पूर्वाषाढ़ा और धनिष्ठा। मंदलोचन में आने वाले नक्षत्र हैं अश्विनी, मृगशिरा, अश्लेषा, हस्त, अनुराधा, उत्तराषाढ़ा और शतभिषा। मध्यलोचन में आने वाले जो नक्षत्र हैं वो हैं भरणी, आद्रा, मघा, चित्रा, ज्येष्ठा, अभिजीत और पूर्वा भाद्रपद। इसी तरीके से सुलोचन नक्षत्र में आने वाले जो सुलोचन श्रेणी में आने वाले जो नक्षत्र हैं वो हैं कृतिका, पुनर्वसु, पूर्वा फाल्गुनी, स्वाति, मूल, श्रवण और उत्तरा भाद्रपद।
तो ये तो उनकी कैटेगरीज हो गई कि ये इस इस कैटेगरी में आते हैं। अब कौन सी कैटेगरी का क्या फल है, आइए ये भी समझ लेते हैं। अगर आपकी वस्तु अंधलोचन में गुम हुई है तो उसे पूर्व दिशा में खोजना चाहिए। इस नक्षत्र में गुम हुई वस्तु अवश्य ही मिल जाती है। अगर आपकी कोई वस्तु मंदलोचन में गुम हुई है, चोरी हुई है, तो उसे दक्षिण दिशा में आपको खोजना चाहिए। इस नक्षत्र में गुम हुई वस्तु तीन से चार दिन के अंतराल पर मिल जाती है, मगर उसके लिए आपको बहुत ज्यादा प्रयत्न करने पड़ते हैं, यानी आपको बहुत प्रयास करने पड़ते हैं तब जाकर के वो मिलती है। अगर आपकी वस्तु मध्य लोचन में गुम हुई है तो वो पश्चिम दिशा की ओर से मिलती है। एक महीने के बाद उस वस्तु के बारे में कोई खोज खबर, कुछ जानकारी मिल पाती है और ढाई महीने के बाद या ढाई महीने या उसके बाद उस वस्तु के मिलने की संभावना और प्रबल होती है। तो एक महीने बाद तो उसमें कुछ गतिविधि, कुछ जानकारी मिलती है और ढाई महीने के बाद वो आपके पास वापस आए, ऐसा उसका समझना चाहिए। ढाई महीने के बाद जैसे जैसे समय बीतता जाएगा उतनी संभावना बढ़ती जाएगी कि वो आपको प्राप्त हो जाए। और अगर आपकी वस्तु सुलोचन नक्षत्र में गुम हुई है तो आपको फिर उस वस्तु को भूल ही जाना बेहतर होता है, क्योंकि सुलोचन योग में खोई हुई, यानी इस नक्षत्र के स्थिति में खोई हुई जो वस्तु है वो फिर दोबारा कभी जीवन में प्राप्त नहीं होती, वो कभी आपको दोबारा मिलेगी नहीं। तो सुलोचन की श्रेणी में आने वाले जो नक्षत्र हैं वो है कृतिका, पुनर्वसु, पूर्वा फाल्गुनी, स्वाति, मूल और श्रवण, इसके अलावा उत्तरा भाद्रपद। तो इन नक्षत्रों में अगर कोई चीज खोई है तो फिर आपको संतोष कर लेना पड़ेगा कि आपका नुकसान हो चुका है और वो आपको दोबारा नहीं मिलने वाली। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको ये शास्त्रीय वैदिक जानकारियां, छोटे-छोटे उपाय और सुझाव बहुत पसंद आते होंगे। आप सभी से आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
जटिल समस्या हो या भाग्य बाधा हो, व्यापार, नौकरी, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाहिक जीवन में हो सुख का अभाव, पाइए अपनी समस्त ज्योतिष्य तथा Vastu समस्याओं का सरल, चमत्कारी, प्रभावशाली समाधान। एक जाना माना और विश्वसनीय नाम, आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी। काशी के 400 वर्ष पुराने प्रतिष्ठित और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त राज ज्योतिषी परिवार की आठवीं पीढ़ी के ज्योतिषी और Vastu शास्त्री आचार्य पंडित श्री vaibhava nath sharma जी के द्वारा व्यक्तिगत या फिर फोन पर अपॉइंटमेंट लेने के लिए कॉल करें nine eight one eight three double zero one four six, double nine nine zero seven two four one three one या फिर ईमेल करें sharma dot vaibhav at the rate Gmail dot com पर।